नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel YK online education में। उम्मीद है आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी पढ़ाई में व्यस्त होंगे। दोस्तों, यहाँ पे हम Lt की तैयारी कर रहे हैं। Lt जो आपका कॉमन पेपर है, एक तो हम उसके वीडियोस हम देख रहे हैं। यहाँ पे आपसे मैं 50 नंबर का जो सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग वीडियो आपसे डिस्कस करती हूँ, और क्योंकि मैं आपको अपने नोट्स से पढ़ा रही हूँ तो आप लोग देख देख पा रहे होंगे। दूसरा, हम यहाँ पे Lt हिंदी की तैयारी भी कर रहे हैं, तो यदि आप हिंदी से Lt की तैयारी करना कर रहे हैं तो आप लोग मेरे चैनल से जुड़ सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। आज हम एक कॉमन पेपर के तहत आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग एक नया टॉपिक डिस्कस करेंगे जिसका नाम है सर्व शिक्षा शिक्षा अभियान SSA। तो इस टॉपिक के बारे में आज इम्पोर्टेंट फैक्ट मैं आपको बताने वाली हूँ, तो आप लोग अपनी कॉपी पेन ले लीजिए, नोट्स बनाते रहिए और पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। यहाँ से आपको काफ़ी इन्फॉर्मेटिव चीज़ें आज आ, मिलने वाली हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर हम सर्व शिक्षा अभियान की बात करें तो इसकी जो शुरुआत है वो दो हज़ार में हुई थी, दो हज़ार कहें या दो हज़ार एक में कहें, ठीक। तो ये आप ध्यान रखेंगे सबसे पहले शुरुआत, ठीक। इसके बाद अगर हम बात करें उस समय जो प्रधानमंत्री थे, किस प्रधानमंत्री के शासनकाल में ये हुआ था, तो उस समय जो थे अटल बिहारी वाजपेयी जी जो थे तात्कालिक प्रधानमंत्री थे, ठीक। इसके उद्देश्य की अगर हम बात करें तो प्राथमिक शिक्षा का सार्वभौमिकरण दो हज़ार दस तक, यानी कि हर क्षेत्र में या हर गांव-गांव तक जो है प्राथमिक शिक्षा उपलब्ध कराई जाए या उपलब्ध हो जाए। और इसका जो लक्ष्य था वो दो हज़ार दस तक, यानी कि प्राथमिक शिक्षा दो हज़ार दस तक हर बच्चे को प्राप्त होनी चाहिए, इसका ये उद्देश्य था, ठीक। तो ये आप ध्यान रखेंगे, प्राथमिक शिक्षा का सार्वभौमिकरण। और इसका अगर ध्येय वाक्य की बात करें तो सब पढ़ें सब बढ़ें, ये इसका ध्येय वाक्य है। आ, अब आगे बढ़ते हैं, केंद्र व राज्यों की वित्तीय भागीदारी की अगर हम बात करें तो इसमें जो प्रारंभिक यानी कि जब ये शुरुआत में लागू हुआ था तो इसमें पिचासी प्रतिशत पिचासी पंद्रह का रेशियो रखा गया था, यानी कि पिचासी प्रतिशत केंद्र सरकार की इसमें जो वित्तीय भागीदारी रहेगी, इसके मतलब जो फंड्स हैं या इसका जो वित्तीय भार है उसमें पिचासी प्रतिशत केंद्र सरकार के द्वारा वहन किया जाएगा और पंद्रह प्रतिशत जो है वो राज्यों की वित्तीय भागीदारी रहेगी शुरुआत में अगर बात करें। लेकिन वर्तमान समय में यानी कि दो हज़ार पंद्रह सोलह में जो था ये रेशियो कितना हो गया था, पैंसठ पैंतीस का हो गया था, यानी कि केंद्र का जो हिस्सेदारी है वो पिचासी से घटकर पैंसठ हो गई थी और राज्यों की भागीदारी पंद्रह से बढ़कर पैंतीस हो गई थी, ठीक। तो ये आप ध्यान रखेंगे। इसके बाद आ, अब क्योंकि पूर्वोत्तर राज्यों के लिए इसका रेशियो थोड़ा अलग था जो कि नब्बे दस का था, यानी कि पूर्वोत्तर में जो केंद्र की भागीदारी थी इसके बजट में, इसके वित्तीय भार के वहन में, तो नब्बे प्रतिशत जो है वो केंद्र की भागीदारी थी और दस प्रतिशत जो है वो राज्यों की भागीदारी थी। तो नब्बे और दस का यहाँ पे रेशियो रखा गया था। अगर पूर्वोत्तर के राज्यों की बात करें तो नब्बे दस आप ध्यान रखेंगे। वर्तमान परिप्रेक्ष्य में अगर इसकी वित्तीय भार की आ, बात करें तो इसका रेशियो पैंसठ पैंतीस का है, जिसमें पैंसठ केंद्र का, पैंतीस राज्यों का, ठीक। और अगर शुरुआत की बात करें तो पिचासी पंद्रह का ये रेशियो रखा गया था, ठीक। उम्मीद है आप लोग समझ पा रहे होंगे। चलिए इसके बाद आगे बढ़ते हैं। जो sarva shiksha Abhiyan है इसको संपूर्ण देश में लागू जो है दो हज़ार एक में किया गया, यानी कि जब ये बना था उसकी शुरुआत दो दो हज़ार एक में हुई, सॉरी दो हज़ार में हुई, लेकिन इसको संपूर्ण देश में जो है वो दो हज़ार एक में लागू किया गया था। ये भी इम्पोर्टेंट है, आप लोग ध्यान रखेंगे, ठीक। देखिए दोस्तों, मैंने अपने नोट्स में वही चीज़ें लिखी हैं जो हमारे परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण है, तो आ, आप लोग इसी के अकॉर्डिंग इन सारे जो पॉइंट्स मैंने यहाँ नोट किए हैं उनको आप याद रखें, क्योंकि कोई सा भी पॉइंट्स आपसे पूछ लिया जा सकता है, ठीक है। इसके बाद देखिए, इस अभियान को नौवीं पंचवर्षीय योजना के तहत लागू किया गया। तो ये भी इम्पोर्टेंट फैक्ट है, क्योंकि उस समय पंचवर्षीय योजनाएं चलती थी। हालांकि वर्तमान समय में पंचवर्षीय योजना को समाप्त करके इसके स्थान पर नीति आयोग का गठन किया जा चुका है, लेकिन उस वक्त जो है पंचवर्षीय योजनाओं के तहत उनमें ही मतलब जो ये नई नई योजनाएं बनती थी उसी के तहत इन उन्हीं में इनका आ, इनको लागू किया जाता था, ठीक। तो जब ये sarva shiksha Abhiyan चल रहा था तो उस समय हमारे देश में नौवीं पंचवर्षीय योजना चल रही थी, ठीक। तो ये आप ध्यान रखेंगे। इसके बाद देखिए, वर्तमान में sarva shiksha Abhiyan को समग्र शिक्षा अभियान में शामिल किया गया है। तो वर्तमान में जो है हमारे देश में, क्योंकि बाद में जो है जब शुरुआत में sarva shiksha Abhiyan बना था, उसके बाद समग्र शिक्षा अभियान नाम से एक अलग से अभियान लागू किया गया था, इसकी शुरुआत हुई थी, तो उसी में बाद में sarva shiksha Abhiyan को भी शामिल किया गया था, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। sarva shiksha Abhiyan का अध्यक्ष जो है वो कौन होते हैं? प्रधानमंत्री होते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है। जो sarva shiksha Abhiyan है उसके प्रधान उसके जो अध्यक्ष होते हैं वो प्रधानमंत्री होते हैं, तथा उपाध्यक्ष इसका जो है एम एच आर डी, यानी कि जो तो जो M H R D ministry है, यानी कि ministry of human resource development, यानी कि उसके, क्योंकि शिक्षा मंत्रालय भी इसी के अकॉर्डिंग होता है, तो वही जो शिक्षा मंत्री होते हैं, कह सकते हैं एमएचआरडी मिनिस्टर या शिक्षा मंत्री, तो वही इसके उपाध्यक्ष होते हैं, ठीक। तो ये बात भी आप ध्यान रखेंगे। राज्य स्तर पर अध्यक्ष जो है वो इसमें सीएम होते हैं, यानी कि चीफ मिनिस्टर जो मुख्यमंत्री होते हैं, और उपाध्यक्ष जो है वो राज्य के जो ईएम यानी कि एजुकेशन मिनिस्टर होते हैं, शिक्षा मंत्री होते हैं राज्य के राज्य स्तर पर जो है ये इसके अध्यक्ष और उपाध्यक्ष होते हैं, ठीक। सर्व शिक्षा अभियान की नोडल एजेंसी जो है वो राजस्थान प्रारंभिक शिक्षा परिषद जयपुर बनाई गई थी, ठीक। अब हम जान लेते हैं सर्व शिक्षा अभियान जो था उसके उद्देश्य क्या थे। तो इसके जो सबसे पहला जो उद्देश्य था, कक्षा एक से पाँच तक प्राथमिक शिक्षा को सुदृढ़ बनाना तथा 2003 तक सार्वभौमिक बनाना। तो ये बहुत इम्पोर्टेंट है, ये आप ध्यान रखेंगे कि जो एक से पाँचवें तक की जो प्रारंभिक शिक्षा है, प्राथमिक शिक्षा है, उसको सुदृढ़ करना और 2003 तक जो है इसको हर स्तर पर पहुंचाना, ठीक है। इसके बाद देखिए छः से चौदह वर्ष के बच्चों हेतु तो प्रारंभिक शिक्षा की व्यवस्था करना। तो ये इसका दूसरा बहुत महत्वपूर्ण उद्देश्य था कि जो छः से चौदह वर्ष तक के बच्चे हैं उनको जो है प्रारंभिक शिक्षा व्यवस्था उपलब्ध कराना, ठीक। इसके बाद देखिए तीसरा जो है बालिका शिक्षा को बढ़ावा देना। तो क्योंकि हमारे देश में जो है वर्तमान में तो ऐसा हम नहीं कह सकते हैं, लेकिन मतलब कम है इस तरह का रेशियो, लेकिन पहले क्या था, बालिकाओं को शिक्षा, अगर शिक्षा के क्षेत्र में देखें तो काफ़ी पिछड़ा हुआ हमारा देश था, इसका रेशियो जो था वो बहुत कम था। तो इस का ये उद्देश्य रखा गया कि बालिकाओं को भी इसमें क्या है, शिक्षा का पूरा अधिकार है और उसकी शिक्षा के लिए उसको बढ़ावा देना, ठीक। चलिए इसके बाद यहाँ पे एक नोट में मैंने लिखा है कि जो बालिका शिक्षा है, क्योंकि तीसरा जो पॉइंट है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और जो तीसरा पॉइंट है कि बालिका शिक्षा को बढ़ावा देना, उसके तहत कस्तूरबा गांधी शिक्षा केंद्रों की स्थापना की गई। क्योंकि बालिकाओं को शिक्षा, बालिका शिक्षा को अगर बढ़ावा देना था तो उसके लिए स्कूल्स की आवश्यकता थी। कुछ ऐसे विद्यालय बनाए गए जिसमें बालिकाओं को रिजर्वेशन दिया गया, बालिकाओं के लिए सीटें रिजर्व रखी गई। कुछ ऐसे बालिका ऐसे विद्यालयों की स्थापना की गई जो केवल, जहाँ पे केवल बालिकाओं को एडमिशन मिले या जहाँ पे केवल बालिकाएं पढ़ सकें। तो उन्हीं में से एक है कस्तूरबा गांधी शिक्षा केंद्र, ठीक। तो इसी तरह के जो जो कस्तूरबा गांधी शिक्षा केंद्र है उसकी स्थापना किस अभियान के तहत हुई, आपसे इस प्रकार से प्रश्न बनेगा, तो आप कहेंगे सर्व शिक्षा अभियान के तहत, ठीक। चौथा इसमें इम्पोर्टेंट फैक्ट है सामुदायिक विकास जो गतिविधियां हैं उसको बढ़ावा देना। पांचवा है लिंगानुपात के अंतर को कम करना। तो जैसे मैंने अभी बताया कि शैक्षिक स्तर पर भी अगर हम देखें तो लड़के और लड़कियों में कहीं ना कहीं वो जो रेशियो था शिक्षा का वो कहीं ना कहीं कम था, है ना, लड़कियाँ बहुत कम मात्रा में इसमें भागीदारी लड़कियों की थी। तो वैसे ही लिंगानुपात में भी काफ़ी यहाँ पे अंतर था, तो इस अंतर को कम करना भी इसका एक उद्देश्य था, ठीक। इसके बाद जो अगला पॉइंट है, 2007 तक प्रारंभिक शिक्षा में नामांकन व ठहराव 100% होना। नामांकन और ठहराव का मतलब ये है कि 2000, क्योंकि जो सर्व शिक्षा अभियान है, हम हमने पढ़ा कि 2000 में वो लागू हुआ था, ठीक। अब 2007 तक जो है प्रारंभिक शिक्षा में क्योंकि नामांकन कितना होना चाहिए, 100%। और ठहराव का मतलब है क्योंकि क्या होता था कि कई बच्चे कक्षा एक में जब प्रवेश लेते हैं तो पाँचवीं जाने जाने तक कई लोग ड्रॉप आउट कर देते हैं, अपनी कक्षा छोड़ देते हैं। कोई दो तक पढ़ता था, कोई तीन तक, कोई चार तक, तो पाँचवीं जाने जाने तक आधे से ज़्यादा लोग इससे लेफ्ट हो जाते थे, शिक्षा जो एक व्यवस्थित है उसको नहीं प्राप्त कर पाते थे, ठीक। तो ठहराव का मतलब यही है कि अगर प्राथमिक शिक्षा एक से पाँच तक की आपको बताई गई है तो ये पूरी कक्षाएं आपको यहाँ तक पूरी की पूरी शिक्षा जो है प्राप्त करना 2007 तक इस प्रकार का ये लक्ष्य रखा गया था, ठीक। चलिए इसके बाद अगला जो है इसके तहत बी ए एल ए यानी बिल्डिंग एज लर्निंग एड, तो जो इस तरह के जो इसका संबंध बेसिकली भवन निर्माण से था, क्योंकि स्कूलों के जो भवन थे उनके निर्माण से संबंधित था। तथा सी ए एल पी जो कंप्यूटर एंड लर्निंग प्रोग्राम था वो भी इसके तहत चलाया गया था। तो आपसे बी ए एल ए और जो काल्प है यानी कि C A L P computer and learning programme, तो ये किसके तहत चलाया गया था, तो ये भी सर्व शिक्षा अभियान के तहत चलाया गया था। खासकर आपसे बिल्डिंग एज लर्निंग एड ये भी आपसे आपसे यह क्वेश्चन पूछ लिया जा सकता है, ठीक। तो इनको भी आप नोट डाउन करिए, इनको भी आप ध्यान रखेंगे। इसके बाद जो कस्तूरबा गांधी जो बालिका आवासीय जो Kastuba Gandhi Balika Aawasiya Vidyalaya हैं, जिसकी शुरुआत जो है रमसा सॉरी सर्व शिक्षा अभियान के तहत ही हुई है। तो इसकी जो शुरुआत है दो हज़ार चार पाँच में हुई थी। सर्व शिक्षा अभियान के तहत क्या हुई थी, इनकी स्थापना हुई थी। मैंने जैसे ऊपर भी आपको बताया, तो ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है, हो सकता है आपसे क्वेश्चन बन जाए, है ना। तो देखिए इसमें है निर्धन बालिकाओं को ten plus sorry ten to fourteen वर्ष की शिक्षा मुफ्त, टेन जो दस से चौदह वर्ष की जो बालिका शिक्षा है उसको मुफ्त, यानी कि जो बालिकाएं दस से चौदह वर्ष तक की जो बालिकाएं हैं उनको मुफ्त शिक्षा दी जाए। तो इसका ये उद्देश्य था Kastuba Gandhi Aawasiya Vidyalaya का। वहाँ पे जो आवासीय हैं, क्योंकि बालिकाओं को दस से चौदह वर्ष तक की जो बालिकाएं हैं उनको वहीं यानी कि हॉस्टल हो गया, जैसे हॉस्टल में होता है हॉस्टल टाइप से कि विद्यालय में ही आपको सारी खाने पीने रहने की सारी सुविधाएं वहाँ उपलब्ध करवाई जाए। तो इसका यही उद्देश्य था, ठीक। तो उम्मीद है दोस्तों आपको यहाँ से काफ़ी चीज़ें आज जानकारी आपको मिली होगी। आपका इस वीडियो को लेकर के क्या फीडबैक है, अपना कमेंट मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा और एक लाइक ज़रूर कीजिएगा अगर आपको वीडियो पसंद आए। अगले टॉपिक में अगले किसी बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए आप लोग पढ़ते रहें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए और अपना और अपनों का ध्यान रखें। नमस्कार।